मिठाई बांटने की कर लीजिए तैयारी। खुशखबरी खुशखबरी खुशखबरी। जी हाँ मित्रों, बुद्धि और वाणी के देवता बुध देव 10 मई को गोचर करने जा रहे हैं। जी हाँ 10 मई को शाम को छह बजकर बयालीस मिनट पर बुध मेष राशि में प्रवेश करेंगे। इसके बाद 21 मई की दोपहर बारह बजकर तेरह मिनट तक बुध मेष राशि में ही गोचर करते रहेंगे। उसके बाद वृष राशि में प्रवेश करने जाएँगे और बता दें कि बुध बुद्धि और वाणी के देवता है। बिजनेस और वाणी संबंधी कार्यों के लिए जन्म पत्रिका में बुध का ही आकलन किया जाता है। इसलिए 21 मई तक बुध का आपके बिजनेस पर बहुत ही अच्छा प्रभाव पड़ने जा रहा है। आपकी कम्युनिकेशन स्किल पर और आपके जीवन पर बहुत ही अच्छा प्रभाव रहेगा। साथ ही जानेंगे कि इस दौरान बुध आपके किस स्थान में गोचर करेंगे और उस स्थिति में आपको क्या-क्या उपाय करने चाहिए। मित्रों, ग्रहों के राजकुमार बुध जल्द ही एक राशि से दूसरी राशि में प्रवेश करने वाले हैं। बुध ग्रह की शुभ स्थिति होने पर करियर और व्यापार की स्थिति अच्छी रहती है और प्रॉफिट भी मिलता है। 10 मई को बुध मीन राशि से मेष राशि का सफर तय करेंगे। वहीं 30 मई तक मेष राशि में ही विराजमान है। ऐसे में बुध की चाल से कुछ राशियों की किस्मत चमक सकती है। तो आइए जानते हैं कौन कौन सी है वो भाग्यशाली राशियां जो बुध के गोचर के बाद से ही मालामाल होने वाली है, धनवान होने जा रही है। तो मित्रों, 10 मई को बुध के महागोचर के बाद से ही सबसे पहली भाग्यशाली जो राशि बनेगी वो आएगी धनु राशि। जी हाँ मित्रों, जिनके भी नाम का पहला अक्षर ये या ई यू बे बा बी बू से शुरू होता है उनकी धनु राशि होती है। मित्रों, धनु राशि वालों के लिए मेष राशि में बुध का गोचर शुभ परिणाम लाने वाला है। आपकी लाइफ में पॉजिटिव बनी रहेगी, सेहत में थोड़ा बहुत उतार चढ़ाव बना रहेगा, इसीलिए हेल्थ पर ध्यान देने की जरूरत है। स्टूडेंट को कोई गुड न्यूज मिल सकती है। वहीं परिवार के सदस्यों के साथ घूमने में आपकी कोई ना कोई यात्रा बन सकती है और वो यात्रा आपके लिए शुभ साबित हो सकती है। आर्थिक स्थिति में सुधार आने वाला है और अच्छी रहेगी। तरक्की और उन्नति आपको देखने को मिलेगी बुध के इस गोचर से और परिवार में सभी सदस्यों का आपको साथ मिलेगा। कोई नए मेहमान के आने का योग भी आपको बन रहा है बुध के गोचर के बाद से ही। चलिए मित्रों, दूसरी जो सबसे भाग्यशाली राशि बनकर आएगी वो आती है कर्क राशि, जिनके भी नाम का पहला अक्षर है हा ही हु डे डा डी डी डू से शुरू होता है उनकी कर्क राशि होती है। बुध के महागोचर के बाद से मेष राशि में बुध का राशि परिवर्तन कर्क राशि वालों के लिए लाभकारी साबित हो सकता है। आपको आर्थिक लाभ होने की संभावना है। व्यापारियों को कई अच्छे इन्वेस्टर मिल सकते हैं। लव लाइफ में थोड़े बहुत उतार चढ़ाव रहेंगे जिन्हें बातचीत करके निपटाया जा सकता है। करियर में, लाइफ में कई कोई टास्क मिल सकते हैं जो आपको ग्रोथ करने में मदद दिलाएंगे। बुध के शुभ प्रभाव से कई कार्यों में सफलता मिलेगी, समाज में आपकी पद प्रतिष्ठा बढ़ेगी, आर्थिक मामलों में आपको सोच समझ कर डिसीजन लेने की जरूरत है। वहीं इन्वेस्टमेंट की कई नए ऑप्शन इस दौरान आपको मिल सकते हैं। तो बुध का गोचर कर्क राशि के जातकों के लिए भी बहुत ही शुभ और धनयोग बनाने जा रहा है, प्रबल रूप से मालामाल करने जा रहा है कर्क राशि के जातकों को। चलिए मित्रों, बात करते हैं अगली जो भाग्यशाली राशि बनेगी उसके बारे में, लेकिन उससे पहले आपको एक महत्वपूर्ण बात बताना चाहूंगा कि जिंदगी में आप कई ऐसे लोगों से मिले होंगे जो बहुत ही ज्यादा मेहनत करते हैं लेकिन वो हासिल नहीं कर पाते जिनके वो हकदार होते हैं, यानी कि जीवन उनका पूरा का पूरा गरीबी और संघर्ष में ही बीत जाता है। मित्रों, वहीं कुछ ऐसे लोग भी होते हैं जो कम मेहनत के बावजूद भी सभी चीजें हासिल कर लेते हैं जिनके वो हकदार होते हैं। दोस्तों, ये सब ग्रहों का खेल नहीं तो और क्या है। और इसी के समाधान के लिए हमारे गुरुजी आप तक लेकर आए हैं आपके जीवन की संपूर्ण जन्म की महाजन्म कुंडली। जी हाँ मित्रों, आपके जीवन की संपूर्ण महाजन्म कुंडली वो भी घर बैठे बैठे आपके लिए हमारे गुरुजी लेकर आए हैं। तो अभी जो आपको स्क्रीन पर नंबर दिखाई दे रहे हैं उस पर आप सिर्फ और सिर्फ व्हाट्सएप पर ही संपर्क करके आपके जीवन की संपूर्ण महाजन्म कुंडली आप मंगा सकते हैं मात्र दो सौ इक्यावन रुपए की फीस में। जी हाँ मित्रों, मात्र दो सौ इक्यावन रुपए की फीस में आप व्हाट्सएप पर गुरुजी से संपर्क करके दो सौ इक्यावन रुपए की फीस फोन पे, गूगल पे, पेटीएम के जरिए जमा कराकर आपकी जन्म कुंडली प्राप्त कर सकते हैं और गुरुजी के द्वारा कॉल पर विश्लेषण भी प्राप्त कर सकते हैं। क्या दशा दोष चल रहा है, क्या दिक्कत आ रही है, कौन सा ग्रह नीच का है, कौन सा ऊंच का है, कौन सा कमजोर है, कौन सा ताकतवर है, कौन सी आपको अंगूठी पहननी है, क्या आपको उपाय करने हैं, राशि और कुंडली के अकॉर्डिंग आपके प्रधान देवता कौन है, किस देवता की आपको पूजा पाठ करनी है, कौन सा दिन आपके लिए शुभ बनता है, कौन सा कलर आपके लिए शुभ है, साल में कौन से महीने आपके लिए भाग्य उदय लेकर आते हैं, कौन सा वार, कौन सा दिन, कौन सा महीना आपके लिए लकी साबित रहता है, हर एक चीज आपको कुंडली रिपोर्ट में मिलने जा रही है। मित्रों, आपको बता दें कि अगर आपका भी शादी का योग नहीं बन पा रहा है, बार बार बाधाएं आ रही है, रुकावट आ रही है, रिश्तेदार देखने तो आते हैं लेकिन देखकर चले जाते हैं, वापस कोई रिप्लाई नहीं आता है, या किसी से प्रेम संबंध है लेकिन विवाह का योग बन नहीं पा रहा है, घर वाले राजी नहीं हो पा रहे हैं, पति पत्नी में अनबन चल रही है या कोई तीसरा बीच में आ गया है, घर में कलह बना रहता है, घर में परिवारजनों का स्वास्थ्य खराब रहता है या आपका स्वास्थ्य बार बार बिगड़ता रहता है, सुधार नहीं हो रहा है, व्यापार कर रहे हैं लेकिन व्यापार में वो प्रॉफिट नहीं देखने को मिल रहा है जिसके आप हकदार हैं, या जितनी आप मेहनत कर रहे हैं उतना आपको प्रॉफिट नहीं दिख रहा है, या कोई भी व्यापार शुरू करते हैं लेकिन लाभ नहीं मिल पा रहा है, हर बार व्यापार बंद हो रहा है, या नया व्यापार शुरू करना चाहते हैं तो सोच रहे हैं कि कौन सा व्यापार चालू करें, तो वो कुंडली के अकॉर्डिंग आपको बताया जाएगा। बच्चों का पढ़ाई में मन नहीं लगता है, बार बार नौकरी का प्रयास कर रहे हैं लेकिन नौकरी नहीं मिल पा रही है, सरकारी नौकरी के लिए प्रयास कर रहे हैं लेकिन हर बार एक दो एक दो नंबर से रह जाते हैं, मित्रों, किसी भी प्रकार की समस्या हो उसका समाधान आपको आपके जीवन की महाजन्म कुंडली के अंदर मिलने वाला है। तो अभी जो आपको स्क्रीन पर नंबर दिखाई दे रहे हैं उस पर आप संपर्क करके हमारे गुरुजी से आप व्हाट्सएप के जरिए संपर्क करके मात्र दो सौ इक्यावन रुपये की फीस में आप घर बैठे महाजन्म कुंडली प्राप्त कर सकते हैं। चलिए मित्रों, बात करते हैं अगली जो भाग्यशाली राशि बनेगी बुध के महागोचर के बाद, वो आती है मित्रों मेष राशि, जिनके भी नाम का पहला अक्षर चे, चा, ची, चू, ले, ला, ली, लू, ए, आर से शुरू होता है, उनकी मेष राशि बनती है। बुध आपके पहले यानी लगन स्थान पर गोचर किए हैं और जन्म पत्रिका में लगन यानी पहले स्थान का संबंध हमारे शरीर तथा मुख से है। बुध के इस गोचर से आपको राजा के समान सुख प्राप्त होगा, आपके पास भौतिक सुख सुविधाएं बनी रहेगी, साथ ही जीवन में आपको भरपूर यश सम्मान मिलेगा। इसके अलावा जीवन साथी के साथ आपके रिश्ते मजबूत होंगे और पैसों के मामले में आपको किसी प्रकार की परेशानी नहीं होगी। लिहाजा बुध के शुभ फल सुनिश्चित करने के लिए आपको हर रंग, हरे रंग के कपड़े पहनना अवॉइड करना चाहिए, यानी कि हरे रंग का कपड़ा आपको नहीं पहनना चाहिए। साथ ही जितना हो सके हरे रंग की चीजों का दान करें। इस दौरान आप अपनी सुख सुविधाओं को बढ़ाने पर भी ध्यान देंगे, पारिवारिक रिश्ते मजबूत आएंगी और आपके मान सम्मान में वृद्धि रहेगी। जीवन साथी से आपको सुख की प्राप्ति होगी। लिहाजा बुध के शुभ फलों को बनाए रखने के लिए मंदिर में मिट्टी के गड़े का दान कीजिए। जी हाँ दोस्तों, आपके आसपास कोई भी मंदिर या धार्मिक स्थान हो तो वहां पर आप मिट्टी के गड़े का जरूर दान कीजिए, इससे आपका बुध मजबूत होगा। चलिए मित्रों, बात करते हैं अगली जो भाग्यशाली राशि बनकर आएगी वो आएगी मित्रों सिंह राशि, जिनके भी नाम का पहला अक्षर मे, मा, मी, मू, टे, टा, टी, टू से शुरू होता है, उनकी सिंह राशि बनती है। बुध आपके नौवें स्थान पर गोचर किए हैं। जन्म पत्रिका के नौवें स्थान का संबंध हमारे भाग्य से होता है। बुध के इस गोचर से आपको भाग्य का उतना साथ नहीं मिल पाएगा जितना आपको उम्मीद है। आगे बढ़ने के लिए आपको खुद ही मेहनत करनी होगी। आपको इस दौरान किसी से भी किए गए वायदों का पूरा करने से पीछे नहीं हटना चाहिए। साथ ही 21 मई तक बुध के शुभ फल पाने के लिए आप अशुभ फलों से बचने के लिए आपको बुधवार के दिन किसी भी गाय को या कुत्ते को रोटी जरूर खिलाएं या गाय को चारा जरूर डलाइएगा, इससे आपको तरक्की उन्नति देखने को मिलेगी। चलिए मित्रों, बात करते हैं अगली जो भाग्यशाली राशि बनेगी उसके बारे में, तो वो राशि बनती है मित्रों वृश्चिक राशि, जिनके भी नाम का पहला अक्षर न, ना, नी, नू से शुरू होता है, उनकी वृश्चिक राशि होती है। बुध आपके छठे स्थान में प्रवेश किए हैं। जन्म पत्रिका के छठे स्थान का संबंध हमारे मित्र, शत्रु तथा स्वास्थ्य से बुध के इस गोचर से 21 मई तक आपकी वाणी बहुत ही प्रभावशाली रहेगी। लोग आपकी बातों से इम्प्रेस होंगे और आपकी काम में मदद भी रहेगी। इस दौरान आपके फ्रेंड सर्कल में कुछ नए लोग शामिल होंगे। साथ ही इस बीच आपका जितना धैर्य बनाए रखेंगे उतना आपके लिए अच्छा रहेगा। इसके अलावा शिक्षा, लेखन और कृषि क्षेत्र से संबंधित लोगों को लाभ के कई मौके मिलेंगे। आपको बस उन मौकों को पहचानने की ज़रूरत है। अतः इस स्थिति को अपने पक्ष में बनाए रखने के लिए घर की किसी महिला के हाथ में चांदी का छल्ला ज़रूर पहनाना चाहिए। इसको आपको सफलता देखने को मिलेगी। कोई भी काम में रुकावट या बाधाएँ आ रही है, वो भी दूर रहेगी। तो चलिए मित्रों, फ़िलहाल वीडियो में इतना ही। बुध के इस महागोचर के लिए दोस्तों कमेंट में जय माँ लक्ष्मी अवश्य लिखेगा और जल्द मुलाकात होगी एक और नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए ओम नमः शिवाय, राधे राधे।